Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Avalon Technologies की ओर से जून क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे, मिलियंस में नंबर दिए गए हैं। इनकम है 240 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 275 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 202 करोड़ का इनकम है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 229.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 245 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 188 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस डाउन है इनकम के अकॉर्डिंग, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ, इसके कारण प्रॉफिट्स में गिरावट आई, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट है कंपनी का 10 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 30 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 14.4 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट है 7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 22.7 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 9 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि quarter on quarter year on year में गिरावट है, क्योंकि कंपनी का एक्सपेंसेस ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा हुआ है, इसके कारण प्रॉफिट में गिरावट है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में गिरावट है क्योंकि इनकम में भी गिरावट आई है। अगर हम ईपीएस की बात करें तो 1.06 रुपीज़ का है, quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। तो गाइज कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स कंपनी को उतना अच्छा पेश नहीं किया है, देखिएगा तो एवरेज रिजल्ट देखने को मिला है। अगर हम इसके स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करेगा तो नंबर जो है मिलियंस में दिए गए हैं। इनकम है 118.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 136 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 103.8 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 104.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 116 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 99 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। जिसके बाद यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 14 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 19.8 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 4.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 10 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 14 करोड़ का और जून 22 क्वार्टर में 3.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का 1.58 रुपीज़ का है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइज ओवरऑल रिजल्ट अगर देखिएगा तो यहाँ पे कंपनी को एवरेज है, क्योंकि कंसोलिडेटेड में कंपनी का profit quarter on quarter year on year दोनों में गिरावट आई थी। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में गिरावट आई थी क्योंकि इनकम में गिरावट आई थी, लेकिन ईयर ऑन ईयर में गिरावट आई थी क्योंकि एक्सपेंसेस ज़्यादा हुआ था। और स्टैंडअलोन में भी कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट में गिरावट आया है। तो ओवरऑल कंपनी यहाँ पे एवरेज रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो कहीं प्रिंट करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.